नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में। तो आप सभी का स्वागत है और आज अपनी जो क्लास है वो 39 नंबर क्लास है। कहते हैं ना कि लंबे से लंबा सफ़र भी तय होता है, ज़रूरत है पहला कदम बढ़ाने की। तो एक बार जब लगता है कि इतना लंबा कोर्स है, कैसे करवाएंगे यूट्यूब पर, इतना बड़ा प्रोजेक्ट हाथ में लेकर चल रहे हैं, कहीं बीच में छोड़ दिया, तो स्टूडेंट भी जैसे स्टार्टिंग में पूछते थे मुझसे कि सर आप पूरा करवाओगे क्या, क्योंकि कोर्स काफ़ी लंबा है, कोचिंगों में चार चार महीने लग जाते हैं, आप पूरा करवा दोगे क्या, बीच में तो नहीं छोड़ोगे। बिल्कुल ऐसे सवाल आपके दिमाग में आए होंगे, आपने पूछे हैं, मैंने संतुष्ट किया है, और मेरे भी जहन में आया होगा कि क्या मैं पूरा करवा पाऊंगा, स्टूडेंट्स के जो इरादे हैं, सपने, उन पर खरा उतर पाऊंगा या नहीं। लेकिन कहते हैं ना कि जैसे जैसे आगे बढ़ता गया, आप लोगों का साथ मिलता गया। स्टार्टिंग में 20-25 लाइव चलते थे प्रीमियर में, आज 100 प्लस जाने लगे। धीरे धीरे जैसे वैकेंसी की थोड़ी सी हलचल मचेगी तो 500-500 भी लाइव आएंगे। वो सब चलता रहता है, जीवन में उतार चढ़ाव आते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि अच्छे लोग जुड़ रहे हैं। लेकिन आपसे मैं यही कहूँगा कि पढ़े वैसे हमने पढ़ा जैसे, आप इसी तरीके से पढ़ते रहें, आपकी सफलता सुनिश्चित है। पढ़ते सभी हैं, लेकिन एक तो होता पढ़ना और एक होता गुणना, तो साथ में गुणते हुए भी चले। कैसे गुणते हैं आपको सिखाएंगे, बताएंगे। तो हमने कल प्रगतिवाद की विशेषताएं पढ़ी, काफ़ी अच्छी विशेषताएं थी, और आपको ये अंदाजा हो गया होगा कि छायावाद से प्रगतिवाद किस प्रकार से भिन्न है। वो व्यक्तिनिष्ठ लिखता है, ये समाज हित का काव्य लिखता है, वहाँ कल्पना है, यहाँ यथार्थ है। हमने बहुत कुछ पढ़ा। आज हम वो चीज़ें प्रैक्टिकल भी देखेंगे। सबसे पहला कवि हम पढ़ते हैं नागार्जुन बाबा, है ना। नागार्जुन जिनका जन्म 1911 में हुआ था। आपको बता दूं अज्ञेय का जन्म भी 1911 में हुआ था, दरभंगा बिहार, और मूल नाम इनका था वैद्यनाथ मिश्र। क्या था? वैद्यनाथ मिश्र। आधुनिक कबीर के नाम से भी जाने जाते हैं, इन्हें आधुनिक कबीर कहा जाता है। बहुत अच्छी बात है। आधुनिक सूरदास पूछ ले तो हरियोध है, आधुनिक तुलसी पूछ ले तो मैथिली शरण गुप्त हैं, और आधुनिक कबीर है। कैसे? क्योंकि सीधा कटाक्ष करते हैं, तो आधुनिक कबीर हैं। और ये बाबा नाम से भी प्रसिद्ध थे। बचपन में कुछ अंधविश्वासों के कारण से, है ना, इनका नाम जो है वो ढक्कन पड़ गया था। अब इसे किताबों में अंधविश्वास लिख दिया, हो सकता है कि माँ बाप ने लाड से रख दिया हो कि वो तुम्हारा ढक्कन है, है ना, हम डब्बे हैं लेकिन हम हम इसके बिना अधूरे हैं। जैसे एक डिब्बा होता है वो ढक्कन के बिना अधूरा होता है, या जो बोतल होती है वो ढक्कन के बिना अधूरी होती है। हो सकता है कि माँ बाप ने कहा कि इसके बिना हम अधूरे हैं, तो इसका नाम रख दिया ढक्कन। मैथिली भाषा में ये यात्री उपनाम से लिखते थे। तो यहां पर एक चीज और आती है, जो यात्री है क्या है? जो यात्री है, यात्री इनका साहित्यिक नाम भी था। भाई जब ये लिखते थे ना तो यात्री नाम से लिखते थे मैथिली भाषा में, तो ये इनका साहित्यिक नाम भी है। ये जो हम पढ़ते हैं जैसे आ, हर कवियों के पीछे टैग होता है, तो वो टैग जो होता है ना, जैसे नागर यात्री, तो ये क्या है? ये इनका साहित्यिक नाम है। इंदिरा गांधी की राजनीति को केंद्र बनाकर कविताएं लिखी थी और इन्हें जेल भी जाना पड़ा था, ऐसा सुनने में आता है, है ना। इंदिरा गांधी की राजनीति को केंद्र में बनाकर, यानी एक जिस कवि को कहता है ना कि जिस कवि को आप अदना सा कवि मानते हो, अदना सा नहीं होता, उसके हाथ में ये जो आ, वो कहता है ना कि बारह तेरह इंच की जो कलम होती है, इसमें इतनी ताकत होती है जितनी तलवार में नहीं होती। और इन्होंने इंदिरा गांधी की राजनीति को हिलाकर रख दिया था। इंदिरा गांधी का नाम सुनते ही आता है कि मतलब हिंदुस्तान के सबसे प्रभावशाली प्रधानमंत्रियों में से एक का नाम है श्रीमती इंदिरा गांधी। और उसके बाद हम आज जानते हैं कि विदेशों में फिर से जो एक बार भारत का डंका श्री नरेंद्र मोदी। तो इंदिरा गांधी और नरेंद्र मोदी की राजनीति जो है, हाँ ठीक है, अलग अलग हो सकती है, हम राजनीति की बात नहीं करें, लेकिन प्रभावशाली व्यक्तित्व में इंदिरा गांधी का नाम आता है। ऐसी प्रभावशाली व्यक्तित्व के सामने जो है नागार्जुन द्वारा उनके जो शासन की कमियों को उजागर करना बहुत बड़ी बात थी, बहुत हिम्मत, इसीलिए इनको आधुनिक कबीर कहा जाता है। लोक जीवन के कवि व कथाकार है। आम लोक जीवन में जो साधारण से जीवन में जो समस्याएं आती थी उनको उकेरना इनका सबसे पहला दायित्व था। लोक जीवन के कवि व कथाकार और व्यंग्य परक रचनाएं तो थी, तभी तो इनको कबीर कहा गया है, है ना। कबीर कहने के पीछे रीजन ये व्यंग्य परक रचनाएं लिखते थे, तो इस कारण से इन्हें आधुनिक कबीर के नाम से भी जाना जाता है। अभी तो मैं और बहुत सी नई चीजें बताएंगे आपको। शोषक वर्ग के विरोधी, तो प्रगतिवाद पूरा ही शोषक वर्ग का विरोधी है, और जो शोषित वर्ग है, मजदूर है, नारी है, कृषक है, है ना, इनका समर्थक रहा है, शोषितों के हिमायती रहे हैं नागार्जुन। ठीक है, हिंदू धर्म में कुछ कमियां थी, इसमें कोई दो राय नहीं है। उन कमियों को देखते हुए आज भी ठीक है कमियां धीरे धीरे कम होती है, कुछ कमियों को देखते हुए इन्होंने 1936 में श्रीलंका गए और सैंतीस में जाकर उन्होंने क्या कर लिया, बौद्ध धर्म में दीक्षा ले ली, और उसके बाद उनका नाम क्या पड़ा, नागार्जुन पड़ा। कोई बात नहीं, बौद्ध धर्म हो, जैन धर्म हो, ठीक है, चाहे विष्णुई विष्णुई धर्म, धर्म जो हैं है सभी सनातन के ही अंग हैं, ऐसा माना जाता है। लेकिन हम इसे धर्म राजनीति में पढ़ना नहीं है। बौद्ध धर्म सबसे, आप सोचिए, हम धर्म के नाम पर लड़ते रहते हैं। एक छोटी सी बात, बौद्ध धर्म सबसे अहिंसा का प्रतीक है। आज चीन अहिंसा, बौद्ध धर्म का सबसे बड़ा देश माना जाता है, लेकिन वो कहते हैं कि चीनी, वो कहते हैं ना कि टेबल और कुर्सी, चार चौपाइयों में टेबल कुर्सी को छोड़ के हर जानवर खा लेते हैं, तो वो कहां बौद्ध धर्म का पालन कर रहे हैं। ये धर्म का नाम ही नियम है। नागार्जुन ने क्यों ग्रहण किया? क्योंकि ये समाज में व्याप्त जो कुरीतियां थी उनको कम करना चाहते थे, लेकिन जब समाज ने साथ नहीं दिया तो इन्होंने कहा ठीक है फिर मैं तो बौद्ध धर्म ग्रहण कर लूं। तो इन्होंने जाके बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। दीक्षा लेने के बाद इनका नाम जो है वो नागार्जुन पड़ा। क्लियर बात है। कबीर के बाद विध्वंसकारी व जन विरोधी शक्ति को खुली चुनौती देने वाले साहित्यकार। कबीर ने या तो चुनौती, देखो जो भी चुनौती देगा ना उसको अत्याचार, मतलब अत्याचार सहने पड़ेंगे। कबीर को भी कहते हैं सिकंदर लोदी ने खूब अत्याचार किए थे उन पर, तो विध्वंसकारी व जन विरोधी शक्ति को कहीं चुनौती, मतलब जो शासन के विरोध में या तो कबीर था और या आधुनिक काल में नागार्जुन थे। नागार्जुन जन्म से तो कवि थे, क्योंकि कविता तो उनके रग रग में थी। प्रकृति से वो क्या थे, राहुल सांकृत्यायन की तरह घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे, और विचारों से वो मार्क्सवादी थे। विचार उनके थोड़े से अलग थे, मार्क्सवादी थे। चलो मार्क्सवादी है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमें तो उनकी कविताएं पसंद है, क्योंकि हम तो साहित्य को उपदेशात्मक रूप में देखने के पक्षपाती हैं। कबीर तो मेरा, मैं पर्सनली अगर किसी व्यक्तित्व से सबसे ज्यादा प्रभावित हूं हिंदी साहित्य में, तो मुझे सबसे बेस्ट लगता है कबीर। मुझे तुलसी की रचनाएं भी अच्छी लगती है, सूरदास की अच्छी, बहुत सब रचनाएं सभी अच्छी लगती है, लेकिन एक विशेष होता है, है ना, तो वो अगर पूछा जाए तो मुझे सबसे अच्छा लगते हैं कबीर। इन्होंने प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता और साठोत्तरी कविता सभी में रचनाएं की, बिल्कुल की है, इसमें कोई संदेह है ही नहीं। क्यों की है? क्योंकि आप देखो 1911 में जन्म अभी मैंने आपको बताया था, लेकर उन्नीस सौ अट्ठानवे तक आप जो हैं ये इनका जीवन काल है, तो ऑब्वियसली इसमें अपने प्रगतिवाद, नई कविता, साठोत्तरी कविता सारी आ गई। साठोत्तरी मतलब साठ के बाद वाली कविताएं, साठोत्तरी मतलब ये भी आएगा जब हम विश्लेषण करेंगे। अब बात करते हैं इन रचनाओं की। तो रचनाएं मुझे सबसे अच्छी रचनाएं लगती है, थोड़ा सा क्रम से तो नहीं, कि युगधारा सतरंगे पंखों वाली, सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था, आगे और भी है, तुमने कहा था मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा, मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा, ट्रिक भी बताएंगे, चलो पहले इनके बारे में बात करते हैं।
हम्म तो युगधारा रचना जो है वो उन्नीस सौ तिरपन में। अब ये रचना इंपॉर्टेंट क्यों है, मैं बताता हूं क्यों है। अगर आपसे पूछा गया निम्न में से सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है, निम्न में से अरविंद दर्शन से प्रभावित रचना नहीं है, क्योंकि उनकी युगांत है, युगवाणी है, है ना, है कि नहीं है, और ये क्या है, युगधारा। उस वक्त हमारा दिमाग काम करेगा ही नहीं और हम कर आएंगे गलत। वो पूछेगा निम्न में से कौन सी, कैसे, मैं चलो एक प्रश्न बना के पूछता हूं, थोड़ा सा, थोड़ा सा आपको पता लग जाए। युगधारा, ठीक है, युगधारा और युगांत, ठीक है, और युगवाणी, या समझना बात को, युगवाणी, ठीक है, और एक मान लो दे दिया अपन ने आ, ग्राम्या, ग्राम्य है क्या, चलो ग्राम्य तो पता लग जाएगा। आ, अपन ने दे दिया युगांत, कोई ऐसी रचना बताओ पंत की, जैसे मान लो एक छोटी सी मैं थोड़ा सा हटके दे रहा हूं, ठीक है, ये पान वाला, इस प्रकार से आपसे पूछा कि इनमें से पंत की रचना नहीं है। अब आप तुरंत बता दोगे, अभी तो अभी तो आप तुरंत बताओगे क्योंकि आपको पता है। अब मैं गारंटी से बोल रहा हूं, जो जिसने यूं पढ़ रखी है युगांत युगवाणी इस तरह की है ना, वो यहीं उलझेगा। और 50% लोग करे आएंगे पान वाला, ठीक है, कुछ लोग दिमाग लगाएंगे, लेकिन ये जो है ये करने वालों की संख्या 5% से भी कम रहेगी, जबकि इसका सही उत्तर क्या होगा, युगधारा, क्योंकि पान वाला सुमित्रा नंदन पंत की एकमात्र कहानी है, पान वाला सुमित्रा नंदन पंत की एकमात्र कहानी है। तो यहां इस टाइप से क्वेश्चन जब बनते हैं ना, क्वेश्चन बहुत सरल बनते हैं, लेकिन हमारा आईक्यू लेवल या फिर हमारे समझने की जो शक्ति होती है ना, वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है। और सर इसका कोई उपाय बताओ, सर हम पढ़े कैसे? मैं आपको एक छोटा सा तरीका बताता हूं। जैसे कल क्लास आएगी, कल क्लास आएगी और संडे को क्लास मैं ऑफ रखूंगा, क्यों कल प्रगतिवाद कंप्लीट हो जाएगा, फिर ऑफ। आपको संडे को क्या करना है, रविवार को क्या करना है, रविवार को जो रेगुलर क्लासेस ले रहे हैं, रविवार को उनको पूरे दिन में आदिकाल रिवीजन कर लेना चाहिए। रविवार को उनको पूरे दिन में आदिकाल रिवीजन कर लेना चाहिए, चाहे उनको आता है नहीं आता है तो भी। उसके बाद सोमवार को अपनी क्लास फिर से स्टार्ट हो जाएगी, तो आप क्या करो, भक्ति काल पढ़ो। सोम से लेकर गुरुवार तक 4 दिन तक आप आराम से थोड़ा थोड़ा भक्ति काल पढ़ के कंप्लीट कर दो, ठीक है। गुरुवार, उसके बाद शुक्रवार से लेकर शुक्रवार से लेकर और शनिवार 2 दिन में आप क्या करो, रीतिकाल कंप्लीट करो, ठीक है। उसके बाद वापस आया रविवार, रविवार को रहेगी फिर क्लास ऑफ, तो रविवार को क्लास ऑफ रही, रीतिकाल आपने कंप्लीट कर लिया। अब आप क्या करो, भारतेंदु और द्विवेदी दोनों पढ़ो एक दिन में, सिर्फ पढ़ने, याद नहीं करने, याद करने की कोशिश मत करना, अच्छे से धीरे धीरे पढ़ो, समझो, पेन से मारवाड़ी में कहने गुजगोलिया करो थोड़ा बहुत, है ना। तो भारतेंदु, उसके बाद फिर सोम और मंगल दो दिन बैठ के आराम से भारतेंदु द्विवेदी नहीं, पहले पढ़ो छायावाद, छायावाद पढ़ो, ठीक है। बुधवार को वापस, बुधवार आया, आपने पढ़ शुरू किया प्रगतिवाद। अब जब आप यहां प्रगतिवाद पर रिवीजन कर रहे होगे, यानी एक बुधवार गया यहां पर, ये यहां बुधवार गया और अगला बुधवार आएगा, तब तक आपका आधुनिक काल जो है वो कंप्लीट भी हो जाएगा। ये तो मैंने मेरा शेड्यूल बताया एक तरह से आपको, आधुनिक काल कंप्लीट हो गया। अब आप बुधवार से, उसके बाद बुधवार तक से पहले कंप्लीट हो जाएगा। अगला रविवार, यानी ये रविवार है परसों, उसके बाद एक रविवार और उसके बाद एक रविवार, इस रविवार तक आपका आधुनिक काल तक कम से कम दो बार रिवीजन हो जाना चाहिए। एक, एक बार तो यहां तक हो जाएगा, उसके बाद रविवार तक आपका हो जाना चाहिए। उससे फायदा क्या होगा, क्योंकि आधुनिक कंप्लीट होने के बाद ही मैं यहां पर साहित्य प्रश्नोत्तरी और एप्लीकेशन पर टेस्ट स्टार्ट करने वाला हूं। तो फिर आपका तीसरी बार रिवीजन तो टेस्ट में होगा, तो इसके बहाने एक बार रिवीजन, आपको सिर्फ रिवीजन करना, पढ़ना है। अगर आप पढ़ोगे नहीं तो गड़बड़ होगी। आप ये सोच रहे हो ना कुछ नहीं मैं बाद में रिवीजन कर लूंगा, इस बार मेरा कहना मान लेना, बाद में के भरोसे मत रहना। इस बार मेरा कहना मान लेना, बाद में के भरोसे मत रहना, क्योंकि मारवाड़ी में कहावत है पछेरो पिछोकड़ो, कहीं है पछेरो पिछोकड़ो, बाद में के, आप मान के चलिए आप पढ़ पा रहे हैं पढ़ नहीं पा रहे हैं, इसके पीछे आपकी संगति असर डालती है। संगति और डालती कैसे नहीं है, जैसे मैंने ये लिखा, जैसे मैंने ये लिखा, ये इस तरह से लिखा, मैंने आपसे पूछा बताओ ये क्या है, तो आप में से कुछ लोग आंसर देंगे सर ये, अ, जो है तेरह लिखा हुआ है, सर ये बी लिखा हुआ है, सर ये लाइन के ऊपर एम को टेढ़ा करके लिखा हुआ है, अलग अलग तरह की बात करेंगे। लेकिन ये क्या है इसको निर्धारित करेगा ये, ये निर्धारित कर रहे हैं दोनों कि ये क्या है, ये तेरह है। और वहीं इसको मैं यूं लिख दूं तो अब देखो ये निर्धारित कर रहे हैं कि ये बी है। एक ही चीज को निर्धारित कर रही है क्या, कौन से, कौन निर्धारित कर रही है, संगति। संगति निर्धारित करती है कि आप क्या बनोगे। हमारे जीवन में दो तरह के दोस्त होते हैं, एक होते हैं दोस्त और एक होते हैं खास दोस्त।
दोस्त वो होते हैं, हम जीवन में कभी मुसीबत में फंस जाते हैं, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, है ना, क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़े समझ नहीं आ रहा है, तो दोस्त हमारी ज़िंदगी में आता है, घर पे बैठता है, चाय पीता है और हमें सही राय देता है, ये किताबें पढ़ और तू फलाने सर हैं उन सर की क्लासेस ले, वो कर, सर, सर क्लासेस जो हैं वो पूरी कंप्लीट कोर्स करवा रहे हैं, निःशुल्क करवा रहे हैं, उनकी क्लासेस ले, हमें सही रास्ता दिखाते हैं और हमें उस नेगेटिविटी से बाहर लाते हैं और चले जाते हैं। फिर आते हैं हमारे खास दोस्त। हम अच्छे से पढ़ रहे होते हैं, अपनी आम दिनचर्या में रेगुलर पढ़ रहे होते हैं, बढ़िया तरीके से हमारी स्टडी चल रही होती है और हमारे खास दोस्त हमारी ज़िंदगी में आते हैं और हमें कहते हैं यार छोड़ना अभी कोई वैकेंसी नहीं है, यूँ नहीं है, वो यूँ नहीं है, चलो अपन तो वहाँ घूमने चलते हैं, और वो हमें उस सकारात्मकता से, उस पढ़ाई के माहौल से बाहर निकालते हैं और चले जाते हैं। और वो ऐसा बाहर निकालते हैं कि हमें वापस वो नियमितता बनाने में एक से डेढ़ महीना लग जाता है। तो आपको फैसला करना है कि दोस्त चाहिए या वो खास दोस्त चाहिए, ये सोच लेना आप लोग। और ऐसे होते हैं तो दोस्त और खास दोस्त दो तरह के होते हैं। खास दोस्त सबसे खास होते हैं जो आपको पढ़ने नहीं देंगे, दोस्त वो होते हैं जो आपको सही राय देंगे। तो आपकी संगति आपको डिसाइड करेगी कि आप क्या बनोगे, ये मान के चलिए। आइए तो युगधारा है, सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था चना जोर गरम, तुमने कहा था चना, सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था चना जोर गरम, प्यासी पथिराई आंखों से तुमने कहा था चना जोर गरम। सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, प्यासी पथिराई आंखों से तुमने कहा था चना जोर गरम। खिचड़ी विप्लव देखा हमने, खिचड़ी विप्लव देखा हमने, भस्मांकुर युगधारा बदल रहा है। ऐसे भी हम क्या, ऐसे भी तुम क्या, पुरानी जूतियों का कोरस रत्न गर्भ में छिप गया है। इस तरीके से आपको ट्रिक्स वगैरह बनानी पड़ती है। बादल को घिरते देखा कविता है ना, ये युग धारा में छप है, ध्यान रखना। बादल को घिरते घिरते देखा कविता युग धारा के अंदर है। अकाल और उसके बाद ये इनकी एक लंबी कविता मानी जाती है, ये इनकी क्या मानी जाती है, लंबी। सिंदूर तिलांकित भाल, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा इस गुब्बारे की छाया में कब तक पड़ा रहूंगा। आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा इस गुब्बारे की छाया में कब तक पड़ा रहूंगा, है ना। तो ये तो थी नॉर्मल सी बातें, लेकिन अभी तक तो इनकी कुछ और चीजें। सबसे पहले देखो आप जानो कि बच्चन सिंह जो हैं, बच्चन सिंह, बच्चन सिंह ने इनकी कविताओं को नुक्कड़, नुक्कड़ कविता का कहकर पुकारा है। क्या कहा है? बच्चन सिंह ने इनकी कविताओं को नुक्कड़ कविता कहकर पुकारा है। आगे लिखा हुआ मिलेगा आपको। इसके अलावा इन्होंने दीपक पत्रिका, इन्होंने दीपक पत्रिका का संपादन भी किया था, यह भी आप लोगों को मैंने बता रखा है। इसके अलावा आपको मैं और चीजें बताता हूं जो मुझ-, मुझे अच्छी तरह से याद है क्योंकि मुझे बहुत अच्छी लगती है। नाम क्या है? प्रेत का बयान है। क्या इसमें? प्रेत का बयान। लेकिन इसमें एक ऐसे शिक्षक का वर्णन किया गया है, आजाद भारत के, आजाद भारत के एक ऐसे अध्यापक का वर्णन किया गया है जो यथार्थ, जो क्या करता है, देश की यथार्थ दशा, देश की यथार्थ दशा का बोध करता है और सबसे बड़ी बात है सुख से उसकी मृत्यु होती है। क्या होता है? सुख से मृत्यु, मतलब आदमी दुख से मरता है, लेकिन प्रेत के बयान रचना में एक आजाद भारत के एक ऐसे अध्यापक का वर्णन है जो देश की यथार्थ दशा का वर्णन करता है और सुख से मर जाता है। बताओ, सुख से भी कभी आदमी मरा सुना ऐसा? नागार्जुन कहते हैं सुख से भी आदमी मर जाता है, करो बातें। तो ये प्रेत का बयान की बात है। इसके अलावा इनकी एक जो रचना है, आपने अभी आया था, कहां चली गई, हां ये रही, यहां लिखा हुआ है भस्मांकुर। क्या रचना है? भस्मा। इसका नाम भी देखिए, भस्म प्लस अंकुर है ना, भस्मांकुर। लेकिन भस्म, मुझे बताओ संसार में भस्म अपने शरीर पर कौन लगाता है? आप कहोगे सर शिव जी। बिल्कुल, इसमें शिव और पार्वती, शिव और पार्वती का आ, का दाम्पत्य वर्णन किया गया है, दाम्पत्य वर्णन, पति पत्नी के रूप में वर्णन किया गया है। इसके मूल में तो क्या है, श्रृंगार रस छिपा है। आपको भाई पति पत्नी का वर्णन है तो ऑब्वियसली संयोगावस्था की बात होगी, श्रृंगार की बात होगी। मूल में तो श्रृंगार दिखाई देगा, लेकिन उसके गहराई में आप देखोगे तो करुण रस छिपा दिखाई देता है। क्या दिखाई देता है? श्रृंगार और करुण रस का एक बहुत ही शानदार मेल दिखाया गया है इसमें। इसके अलावा इनकी एक रचना है, मैं भूल गया क्या नाम है उसकी रचना का, हरिजन गाथा। नाम ही जैसा है हरिजन गाथा। हरिजन गाथा में है दोस्तों दलितों की समस्या। क्या है? दलितों की समस्या। फॉर्मेलिटी मुझे नहीं आती, राइटिंग जमा जमा के लिखना मुझे नहीं आता, मैं आपको जो बताऊंगा आपके दिमाग में छपेगा। हरिजन, अब मैंने आपको बता दिया भस्मांकुर, जीवन में कभी भी रचना सामने आ गई, शिव पार्वती सामने आएंगे। जब प्रेत का बयान बताओ, आदमी जब सुख से मर जाता है तो प्रेत बन जाता है और फिर वो प्रेत बनकर बयान देता है। आप उसके बाद आइए देखते हैं अपने, ये हो गया है ना, हाँ नागार्जुन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब यहां, अच्छा ये थोड़ा और, अब है रविंद्र के प्रति बादल को घिर, लेकिन एक रचना है सिंदूर तिलांकित बाल, ये इनकी प्रेम से आ, लबालब भरी हुई, प्रेम से परिपूर्ण रचना। मरने दोनों कौन सा लबालब है, अपने तो हिंदी वाले, हिंदी वाले शब्द, प्रेम से परिपूर्ण रचना है, यानी इसमें प्रेम का वर्णन है। क्या है इसमें? प्रेम संबंधी एक महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है, है ना। इसके अलावा आपने एक सुना होगा आओ रानी ढोए पाल की, ये रचना है आओ रानी। ये आओ रानी जो है इनकी व्यंग्य प्रधान रचना है। ये बोलोगे सर आप इतना बता रहे हो, इतना नोट्स में नहीं लिखा हुआ। हाँ, एक मुझे याद आ गया इससे, जैसे कई अभ्यर्थी कह रहे हैं सर आपके ना, आप तो इतना एक्स्ट्रा बता रहे हो, नोट्स में तो जगह नहीं है। अरे नोट्स में जगह नहीं है तो कोई बात नहीं, व्हाइट पन्ने तो ले लो, व्हाइट पन्नों पे लिख लिया करो, ऐड कर लो, क्योंकि अभी तो जब नेक्स्ट क्लास और होगी तो कुछ नया मिलेगा। देखो मैंने आपको तीस परसेंट पढ़ाया, सुनते जाना, आपको याद हुआ बीस परसेंट, दस परसेंट रह गया, कोई बात नहीं। अगली बार मैंने फिर तीस परसेंट पढ़ाया, ठीक है, आपको याद हुआ, फिर क्या हुआ बीस परसेंट। अगली बार मैंने फिर तीस परसेंट नया बताया तो आपको याद हुआ वही कितना बीस परसेंट, कितना होगा टोटल नब्बे परसेंट, नब्बे परसेंट। और आपको याद कितना हुआ साठ परसेंट। ध्यान से समझना मेरी बात को, नब्बे। अब मैं आपको जो पढ़ा रहा हूं वो वास्तव में नब्बे परसेंट ही पढ़ा रहा हूं, मैं वास्तव में नब्बे परसेंट पढ़ा रहा हूं, दस परसेंट आपको पढ़ा ही नहीं रहा हूं। और आप इसको बार बार रिवीजन करोगे तो आपको याद साठ परसेंट ही होगा, नब्बे परसेंट याद नहीं होगा आपको, ठीक है। लेकिन जिस दिन अपनी रिवीजन क्लासेस आएगी वो उस दस परसेंट के लिए आएगी। तो इधर आप रिवीजन कर रहे हो और ये दस परसेंट जिस दिन बताऊंगा तब तक आपका ये साठ तैयार होगा, ये साठ सत्तर के करीब पहुंच जाएगा। और फिर ये दस परसेंट जो आपको पढ़ाऊंगा इसमें मैं आपका इस साठ परसेंट का रिवीजन करा दूंगा और अस्सी परसेंट तक आपको सौ में से अस्सी परसेंट साहित्य आपकी उंगलियों पर होगा और कट ऑफ जो है अस्सी परसेंट से ऊपर जाती नहीं है। मेरा इतना ही टारगेट है, मैं विद्वान बनाऊंगा नहीं, लेकिन जितना आपके हाथ में नोट्स है ना उसका अस्सी परसेंट आपको याद होगा, इतना जरूर मैं प्रयास कर रहा हूं और मैं सफल होता हूं, क्योंकि मेरे, मेरी जो जिद है वो बहुत तगड़ी होती है। मुझे इस बार एक हज़ार प्लस सिलेक्शन दे, देने हैं और उम्मीद करता हूं आप में से तैयार होंगे इसके लिए, क्योंकि मैं अकेला क्या कर सकता हूं। मुझे वन थाउजेंड, एक हज़ार से ज़्यादा सिलेक्शन देने इसी निःशुल्क क्लासेस से, तभी इनका रिजल्ट निकल आएगा, तभी कईयों को पता चलेगा कि निःशुल्क में भी पेड कोर्स से भी ज़्यादा कंटेंट, मतलब शानदार कंटेंट वाली क्लासेस मिलती है और सिलेक्शन भी होता है, तो तभी आनंद आए। तो आओ रानी जो है इनकी व्यंग्य, व्यंग्य प्रधान रचना मानी जाती है। समझ गए बात आप? और इसके अलावा मतलब कोई रचना ऐसा एक जो है, मैं बोल रहा, अभी तो बोल रहा था, तुमने कहा था चना जोर गरम, वो रचना यहां लिखी हुई नहीं है, चना जोर गरम। अब इसका रचना का नाम देखिए, क्या नाम है, चना जोर गरम, है ना। अब ये रचना किसके बारे में है? ये रचना सत्ताधारी जो अवसर की तलाश में रहते हैं कि कब अवसर मिल जाए और कि किस बात का अवसर चाहते हैं ये? भ्रष्टाचार करने वाले, सत्ताधारी भ्रष्टाचारी लोग जो अवसर की ताक में रहते हैं और अपना हित साधने के लिए दूसरों की बलि चढ़ा देते हैं, ऐसे लोगों का वर्णन किया गया है चना जोर गरम में। समझ गए बात? ऐसे लोगों का वर्णन है चना जोर गरम रचना में। ये पता होना चाहिए तभी तो पता है ना। एक मैं आपको और बताता हूं, आप सबको याद रहेगी, एक इनकी रचना है गुलाबी, गुलाबी चूड़ियां। क्या रचना है? गुलाबी चूड़ियां। इसमें क्या है पता है आप? इसमें एक ही चीज ध्यान रखना, वात्सल्य वर्णन। देखो वात्सल्य वर्णन से संबंधित रचना गुलाबी चूड़ियां, श्रृंगार और करुण का शानदार मेल भस्मांकुर में, व्यंग्य प्रधान आओ रानी, चना जोर गरम सत्ता लोलुप भ्रष्टाचारी लोग जो अवसर की तलाश में रहते हैं, ऐसे लोगों पर व्यंग्य किया गया है। सिंदूर तिलांकित भार, है ना, सिंदूर से अंकित, सिंदूर का तिल अंकित है जिस ललाट पर, यानी एक तरह से प्रेमपूर्ण रचना कही जा सकती है। तो अब याद रखना थोड़ा सा, युग धारा रचना इंपॉर्टेंट है। सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था चना जोर गरम, मैं, मैं ऐसा क्या कह दिया मैंने, मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा, है ना, आ, मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा और इस गुब्बारे की छाया में कब से बैठा हूं, सिंदूर तिलांकित भाल लेकर कब से बैठा हूं, सिंदूर तिलांकित भाल लेकर अकाल और उसके बाद से बैठा हूं, मैंने बैठे बैठे बादल को घिरते हुए देखा था, और रविंद्र के प्रति प्रेत का बयान जब सुना, अभी हमने पढ़ी थी ना प्रेत का बयान, रविंद्र के प्रति प्रेत का बयान जब हमने दे सुना तो पुरानी जूतियों का कोरस युग धारा बदलने लग गया। मतलब इस तरह से ट्रिक तो उल्टी सीधी सेट करनी पड़ेगी तब जाकर पार पड़ेगी। तो सर सारी आप ही सेट कर दो, नहीं थोड़ा वर्क करो भैया। मैंने आपको एक आइडिया दे दिया, मेरे ऐसे ही सेट की हुई थी सारी, बीच में ये दो तीन रचनाएं मिस हुई ना, इसलिए मेरी ट्रिक बिगड़ गई। और मैं ट्रिक तो कभी याद भी नहीं करता हूं ना मैं बताता हूं, मैं लिंक से सेट करता हूं, समझ गए। तो आप थोड़ा सा टाइम निकाला करो, चौबीस घंटे मिलते हैं पढ़ने के लिए, तो चौबीस मिनट चाहिए ट्रिक बनाने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया। नागार्जुन के दिवंगत होने के बाद सोमदेव और शोभाकांत ने एक दीर्घ कविता जो है भूमिका प्रकाशित की थी। दिवंगत होने के बाद कौन सी कविता प्रकाशित हुई थी? भूमिका। और किसने? सोमदेव और शोभाकांत ने। इनकी, इनकी जो प्रसिद्ध पंक्तियां हैं उनमें से कुछ पंक्तियां आपके सामने हैं।
कि बदला सत्य अहिंसा बदली, अब सत्य बदल गया है और अहिंसा भी, अहिंसा का तरीका भी बदल गया। बदला सत्य अहिंसा बदली, लाठी गोली डंडे हैं और कानूनों की सड़ी लाश पर प्रजातंत्र के झंडे हैं। कानून जहां पर किसी काम का नहीं है, ऐसे आ, कानून की दुहाई दे रहे हैं प्रजातंत्र के झंडे की। देखो प्रजातंत्र में कानून सख्त है, तो ये बहुत बढ़िया बात। कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास, है ना। अब बताओ काली कुतिया, कानी कुतिया सोई उसके पास। इसी तरह की धुन खाए शहतीरों पर बारह खड़ी विधाता बांचे। घुन खावड़ी घुन खावड़ी मतलब बारह खड़ी विधाता बांच रहे, घुन खाए शहतीरों पर, है ना। धुन लिखा हुआ है, घुन है ये, घुन खाए शहतीरों पर बारह खड़ी विधाता बांचे। पंक्तियों के लिए तो मैं अलग से क्लास लूंगा बीच बीच में, जब आ, देखो मेरी मेरी पढ़ाने का तरीका मेरे अलग है और मैं भी चाहता हूं कि अच्छा रिजल्ट दूं, इसमें कोई संदेह नहीं है और ये बुरी बात भी नहीं है। मेरे स्वार्थ में आपका हित छिपा है। मेरा स्वार्थ क्या है? अच्छा नाम कमाना। नाम कब कमाऊंगा? जब आपका सिलेक्शन होगा। आपका सिलेक्शन कब होगा? जब मैं अच्छा पढ़ाऊंगा। तो मेरे स्वार्थ में आपका हित छिपा है। मेरी जो रिवीजन क्लासेस लूंगा मैं, वो कब लूंगा? वैकेंसी आने के बाद, है ना। अभी तक आप कहते हो ना कि सर ये कोर्स हो जाएगा उसके बाद चले जाएंगे, जो भटक रहे हैं उनका तो मैं कुछ नहीं कहूंगा, जो यहां से वीडियो देख लिया वहां से वीडियो देख लिया। मैं, मेरा मानना है एक साधे सब सदे सब साधे सब जाए, यही मानना है। मैंने एक को पकड़ा और एक ही, ये जो नोट्स आप तक पहुंचे हैं ना, ये जो मैं हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन में नोट्स दे रहा हूं, इससे भी संक्षिप्त नोट्स, यानी ये तो मैंने बहुत कुछ ऐड कर दिया है नोट्स में, इतना था ही नहीं, इतना था ही नहीं, इससे भी संक्षिप्त नोट्स थे। और मैंने उन नोट्स को परीक्षा से कुछ दिनों पहले कैसे पढ़ा था मैं आपको बताऊं, है ना, कि यूं रहता था कि रात को 11 बजे तक शेड्यूल सेट था, 11 बजे से लेकर डेली था। मैंने साहित्य को किस हिसाब से रिवीजन किया वो बता रहा हूं, जबकि 14 क्वेश्चन आते थे, 13 या 14 क्वेश्चन, आजकल तो आपके 40 आने लग गए। तो साहित्य कितना इंपॉर्टेंट हो गया आप लोगों के लिए। हमारे टाइम साहित्य इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, व्याकरण ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। कि 11 बजे से लेकर मैं जब तक ये आदिकाल कंप्लीट नहीं होगा सोऊंगा नहीं। अब मैं वो आदिकाल कंप्लीट करके सोता। दूसरे दिन मैं 11 बजे रात को फिर बैठता, 11 से चाहे 3 बज जाए रात के, भक्तिकाल पढ़ के सोया। फिर तीसरे दिन रीतिकाल, फिर चौथे दिन भारतेंदु द्विवेदी मैं साथ में ही रखता था हमेशा। फिर छायावाद को हमेशा, छायावाद मुझे थोड़ा टिपिकल लगता था, मैं अलग रखता था। फिर एक दिन प्रगति, फिर प्रयोगवाद, नई कविता सारा। फिर अगले दिन वापस मैंने आदिकाल उठा लिया, जैसे ही पूरा हुआ फिर आदिकाल भक्तिकाल। यह क्रम मेरा कम से कम 5 बार चला था।
शिक्षण विधियां मैंने 2nd Grade के दौरान 17 बार पढ़ी थी। और किताब पहले सबसे बड़ी बात है मैटर सेलेक्ट कर लिया कि मुझे पढ़ना इतना ही है। सॉरी यार तुझे पता है मार्केट में एक नई किताब आई है, भाई आई है तो कोई बात नहीं, सिलेक्शन लक्ष्य से पढ़ने वालों का भी होता है, इससे दूसरे टीचर से पढ़ेंगे उनका भी सिलेक्शन तो पढ़ने वालों का होता है, वो चाहे कहीं पर भी रहकर पढ़े। मैंने एक ही नोट्स और किताब वगैरह चुनी और मैंने उसको 17 बार पढ़ा और मुझे मेरी शिक्षण विधियों में एक या प्रश्न गलत हुआ था, एक डिलीट हुआ था। और साहित्य मेरे एक भी प्रश्न गलत हुआ ही नहीं था। व्याकरण में मेरे एक दो प्रश्न गलत हुए थे, मेरे टोटल क्वेश्चन ही 4 ही गलत हुए थे, 4 या 5 क्वेश्चन गलत हुए थे, बस 4 हाईएस्ट थे शायद मेरे ख्याल से। तो माइनस मार्किंग कम से कम कब जाएगी? जब आपकी रिवीजन, बार बार रिवीजन होगा। इसीलिए मैं आपको कहता हूं आप साथ रहकर, और मेरी जो रिवीजन क्लासेस होगी, जब रिवीजन क्लासेस होगी तो उसमें जैसे रिवीजन क्लासेस मेरी कम से कम दो-दो घंटे की होंगी और लाइव चलेगी वो क्लासेस। तब तक मैं थोड़ा सा देखो आप लोगों के लिए सुविधा की है, बोर्ड वगैरह लगाए, इन्वर्टर वगैरह लगा लूंगा, है ना, ताकि बीच में लाइट वाइट की दिक्कत नहीं, इसीलिए मैं लाइव नहीं लेता, वरना मैं लाइव भी ले लूं। तो उस वक्त दो-दो घंटे की लाइव, तो आदिकाल जो है 2 क्लास में आपको पूरा रिवीजन। अब ये, ये क्लास किसके लिए इंपॉर्टेंट होगी? जिन्होंने इन क्लासेस को रेगुलर देख, देख रखा है उसके लिए ये इंपॉर्टेंट होगी क्लास। उस वक्त ये क्लास का तब पहले मेरे से पढ़ रहा तब आपको याद आएगा, हाँ मैंने बताया था आदिकाल के कि जो है जो कांत, कांत की परिभाषा कौन सी है, प्रतिबिंब शब्द आते ही कांत आएगा, वर्तमान शब्द आते ही वीको आएगा, है ना। इस तरह से मैंने आपको लिंक करके पढ़ाया था, हडसन की परिभाषा आपको बताई थी, रामचंद्र शुक्ल चित्तवृत्ति शब्द आपको रटा दिया था। इसी तरह से जो है चिंतनात्मक आर्थिक परिवर्तन, ये नगेंद्र का शब्द रटा दिया। मतलब कहां कहां मैंने आपको क्या क्या बताया, जब मैं पूरा, और फिर इस तरह से नो-, नोट्स के माध्यम से नहीं, पूरा नोट्स आप सबके पास पहुंच चुके होंगे तब तक, फिर मैं पढ़ाऊंगा, नोट्स तो आपको रखने हैं। फिर मैं जब बिना देखे पूरा साहित्य लिखूंगा तब आप सोचोगे जब सर को पता आता है इतना तो मुझे क्यों नहीं आता। यही तो तरीका रहेगा। मैं खुद तो बेस्ट करूंगा ही करूंगा, लेकिन आप लोगों से भी बेस्ट करवाऊंगा। तो इसलिए रिवीजन क्लासेस बहुत काम की होंगी। तुम तो रेगुलर जुड़े हुए रहो, इस बार आपका सिलेक्शन होगा ही होगा, बस हार मत मानना। बीच में कई परेशानियां आएगी, भगवान है ना परीक्षा बहुत लेता है, बहुत परीक्षा लेता है, हार मत मानना। परिवार में पारिवारिक समस्याएं आएगी, सामाजिक समस्याएं आएगी, स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं आएगी, हार मत मानना। बस स्वास्थ्य एक ऐसी चीज है जिसको हमेशा साफ सुथरा रखना, सुरक्षित रखना, बाकी हार मत मानना। तुम्हारा, मैं तुम्हारे साथ अंत तक जुड़ा रहूंगा। देखो जहां तक मैं जो बोल रहा हूं वो आपके दिल तक पहुंच रहा होगा और आपके यहाँ कुछ परिवर्तन हो रहा होगा, क्योंकि मैं मन से बोल रहा हूं। मेरे बातों में बिल्कुल भी छल कपट और स्वार्थ नहीं छिपा है। मैं बच्चे मेरे को मैसेज करते हैं, सर आपका टेस्ट, आपकी टेस्ट सीरीज ले लिए, नोट्स प्रिंट आउट निकाल लिए, क्लासेस रेगुलर ले रहा हूँ, सर इस बार मैं सिलेक्शन लेना है, आप सर गाइड करते रहना। तो मैं उनको एक ही मैसेज करता हूँ आप में से कि चिंता मत करो, मैं साथ हूँ आपके।
तो मन से साथ हूं आपके, आप घबराएं नहीं, आप पढ़ें। नागार्जुन की एक कविता है बातें। क्या कविता है? बातें। जबकि प्रताप नारायण मिश्र का एक निबंध है बात। अब देखो दोनों सेम है, लेकिन ये इनकी बातें कविता है, जबकि ये इनका क्या है? निबंध है। इसी तरह नागार्जुन रचनावली सात खंडों में है। इन्होंने 1935 में दीपक मासिक पत्रिका का संपादन किया था। उन्नीस सौ बावन ईस्वी, बयालीस ईस्वी में विश्वबंधु साप्ताहिक पत्रिका का संपादन भी किया था। विश्वबंधु साप्ताहिक पत्रिका का संपादन किया था। पत्रहीन नग्न गाथ जो मैथिली भाषा में लिखित रचना है, इस पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। अब आपसे नहीं पूछा जाएगा कि साहित्य अकादमी इस पर इनको कब मिला था, लेकिन क्योंकि मैथिली भाषा है ना इसलिए, लेकिन फिर भी उन्नीस सौ अड़सठ में इनको पत्रहीन नग्न गाछ पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। इन्होंने एक व्यक्ति एक युग ये निराला की जो है आलोचना की है, आलोचना की समीक्षा है। निराला तो इनके बहुत अच्छे परम मित्रों में से एक थे, तो आलोचनात्मक ग्रंथ लिखा है जिसमें कुछ उनकी कमियां भी बताई है, तो कुछ उनके बारे में अच्छा ही बताई। अब आप सोचोगे सर हमारे नोट्स में तो आपने उपन्यास भी लिख रखे हैं, तो इसमें उपन्यास क्यों नहीं है? उपन्यास जब उपन्यास आएंगे ना तब पढ़ाएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे उपन्यास जो है वो हटा दिए हैं। अब आइए फिर से केदारनाथ अग्रवाल का जन्म भी जो है उन्नीस सौ ग्यारह बांदा उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनको जीवन के भाष्यकार कहा जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये प्रकृति वर्णन के प्रकृति वर्णन के ये भी प्रिय थे, तो इसीलिए इनको छायावाद में एक पंथ हुए थे, इनको छायावादोत्तर काल का पंथ कहा जाता है। यानी छायावाद के बाद भी किसी ने प्रकृति वर्णन किया तो केदारनाथ अग्रवाल थे, छायावाद छायावादोत्तर काल के पंथ कहा जाता है। सच्चे जनवादी कवि कहा जाता है। ये पेशे से वकील थे, कोई खास बात नहीं है। सच्चा जनवादा जनवादी कवि, जीवन के भाष्यकार, छायावादोत्तर काल के पंथ। इनके कविता है बंगाल का काल, हरिवंश राय बच्चन की भी बंगाल का अकाल नाम से कविता है, ध्यान रखना। वो अकाल है, ये बंगाल का काल है, थोड़ा सा शब्द में अंतर है। के आधार पर जो हैं सच्चे अर्थों में प्रगतिवादी, यानी इस बंगाल के काल में इन्होंने शोषित वर्ग की मतलब मुद्दे को बहुत जबरदस्त तरीके से उठाया हुआ है। बहुत अच्छी कविताओं में से एक है। शोषक वर्ग को जनता का मांस नोचने वाला गिद्ध कहने वाले कवि कौन है? केदारनाथ अग्रवाल, है ना। और कहा जाता है कि केन नदी जो है, केन नदी इनको इतनी प्रिय थी, इसीलिए इनको केन का कवि कहा जाता है। आपने कभी सुना होगा कि केन का कवि किसे कहा जाता है? केदारनाथ अग्रवाल को कहा जाता है। लेकिन क्यों कहा जाता है यह आपको नहीं पता होगा। केन नदी जो है इनकी फेवरेट नदी है, इसलिए इनको केन का कवि भी कहा जाता है। समझ गए बात आप? हाँ। <clears throat> जमुना, हाँ अब देखिए, नींद के बादल बरसे तो युग की गंगा भर गई, नींद के बादल बरसे युग की गंगा भर गई। लोक और आलोक इनकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है। फूल नहीं रंग बोलते हैं, क्योंकि आग के आईने में अपूर्वा समय समय पर बसंती से कहती है मांझी न बजाओ बंसी। आग के आईने में अपूर्वा समय समय पर बसंती से कहती है मांझी न बजाओ बंसी। फूल नहीं रंग बोलते हैं रचना पर सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार भी इनको मिला था, है ना। जैसे इनकी और रचना है क्या यहाँ पे? हाँ ये पढ़ी, ये जैसे एक तो ये जमुन जल तुम और एक है मेरी तुम, है ना, ये इनकी पत्नी को समर्पित है। है मेरी तुम रचना जो है पत्नी को समर्पित रचना है। और जैसे ही इन्होंने ये रचना पत्नी को समर्पित की, पत्नी ने मारी थापें, मार प्यार की थापें, और कहे केदार खरी खरी, पर साची साची बोल दी कि आ थने समर्पित कोनी, आ मैं कीरी और वास्ते लिखी कविता, ये तुम्हें समर्पित नहीं थी, ये मैंने किसी और के लिए लिखी थी, लेकिन तुझसे डर गया था इसलिए मैंने कह दिया कि ये तो तुझे समर्पित है। तब पता चला कहे केदार खरी खरी। तो हे मेरी तुम मार प्यार की थापे, कहे केदार खरी खरी, और बंबई का रक्तदान। और फिर खरी खरी इतनी कही कि बंबई चला गया रक्तदान कर लेने, वहां जाकर जमुना नदी का जल हाथ में लेकर कहा कि अब बोल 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 अबोल, जो शिलाएं तोड़ते हैं वो किसी से नहीं डरते। मतलब बंबई में जाकर जमुना में स्नान किया। सर बंबई में जमुना कहां से आ गई? वो दिल्ली में, यहां तो बंबई में ही आएगी जमुना। बंबई में जाकर जमुना में स्नान किया और फिर फोन पे कहा कि अब बोल, तू क्या बोल रही थी, तूने मुझे मारे था ना, तो बोल बोल अबोल। फिर कहा जो शिलाएं तोड़ते हैं ना, जो शिलाओं को तोड़ते हैं वो तुझसे डरते नहीं है। तो ये देखिए रचनाएं बड़ी शानदार चलती है। मैं तो केदारनाथ जी से ऐसा लगता है जैसे इस रचनाओं को पढ़ते हुए खुद बात कर रहा हूं और मैं ही केदारनाथ हूं जो कह रहा हूं कि हाँ पत्नी को, ऐसा मत समझ लेना कि मैं अपनी फीलिंग बता रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, हे मेरी तुम मार प्यार की थापे, कहे केदार खरी खरी, बंबई में रक्तदान करने चला गया और वहां जाकर जमुना में जल तुम, जमुना में जाकर नहाए, जमुना जल तुम, बोल बोल बोल, जो शिलाएं तोड़ते हैं वो तुझसे नहीं डरते हैं। और जमुना में जो नहाया, ठीक है। तो गुल मेहंदी भी इनकी एक रचना है, पंख और पतवार। भाई जमुना में गया तो उसे पतवार की तो आवश्यकता पड़ी, पंख और पतवार, गुल मेहंदी। इसके अलावा हमने ये भी पढ़ा, नींद की नींद के बादल बरसे तो युग की गंगा बहने लगी, लोक और आलोक, फूल नहीं रंग बोलते हैं, आग के आईने में अपूर्वा समय समय पर बसंती से कहती है मांझी न बजाओ बंसी। अब बार बार बोलना पड़ेगा आपको।
बार बार बोलना पड़ेगा, भूल नहीं रंग बोलते हैं, लोक और आलोक में फूल नहीं रंग बोलते हैं। यानी इस नींद के बादल जब बरसे तो युग की गंगा बदली, और इस लोक में जब युग की गंगा भर जाती है तो इस लोक में फूल नहीं रंग बोलते हैं। आग के आईने में अपूर्वा समय समय पर बसंती से कहती है, नाजी न बजाओ बंसी, गुल मेहंदी गुल मेहंदी पंख और पतवार है मेरी तुम मार प्यार की थापे, कहे केदार खरी खरी बंबई का रक्तदान जमुन जल तुम, बोल बोल अबोल जो शिलाएं तोड़ते हैं। तो कौन कहता है याद नहीं होती। इसीलिए इसी के साथ दोस्तों इनकी एक कविता है, बहुत अच्छी कविता है, खेत का दृश्य। देखो ये प्रकृति छायावादोत्तर काल के पंत हैं। खेत का दृश्य, इसमें क्या किया इन्होंने, राधा और कृष्ण को मतलब किसान के रूप में चित्रित किया। बहुत बड़ी बात बता रहा हूं मैं आपको, किसान के रूप में चित्रित किया। आपको पूरे साहित्य में कहीं पर भी राधा कृष्ण को किसान के रूप में चित्रित किया हुआ नहीं मिलेगा। केदारनाथ अग्रवाल ने राधा और कृषक को कृष्ण का प्रतीक बनाकर, मतलब यहां राधा जो है ना वो धरती है और कृष्ण जो है वो किसान के रूप में चित्रित हैं। ये बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं, है ना। ऐसे ही आ, मैं आपको बताऊंगा एक रचना इनकी और है, चंदू। क्या नाम है? चंदू और चेत। चंदू और चेत, मतलब नाम तो चंदू और महीनों किसे चल रहे हो, चेतरो, है ना। तो इसमें इन्होंने क्या किया है, ग्रामीण, जो ग्रामीण युवक होते हैं, ग्रामीण युवकों का यथार्थ चित्रण है। अब यथार्थ चित्रण समझ गए आप बात भाई। यथार्थ चित्रण का मतलब यह हुआ कि ग्रामीण युवकों की जिंदगी का, जो ग्रामीण युवक हैं उनके जीवन का यथार्थ, जिंदगी का यथार्थ चित्रण है कि वो किस प्रकार से जीते हैं ना। चंदू और चेत में ग्रामीण युवक को, जो युवा है, ग्रामीण युवा है, उसकी जिंदगी का यथार्थ चित्रण किया चंदू और चेत में। खेत के दृश्य में किसान के रूप में इनको चित्रित किया गया है, ठीक है ना। और कहां गई, हाँ, अपूर्व रचना पर उन्नीस सौ चौरासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार, मतलब चौरासी में लिखी थी और साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको मिला था छियासी में। कब मिला था? छियासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। समय समय पर बसंती मांझी ने बजाओ बंसी। तो ये हो गए केदारनाथ अग्रवाल। इनकी कुछ पंक्तियां हैं, हवा हूं मैं हवा हूं एक बस्ती, बसंती हवा हूं मैं। आज नदी बिल्कुल उदास थी, सोई थी अपने पानी में। पंक्तियों का आनंद लीजिए, देखना, मतलब इनकी कल्पना की गहराई देखना। आज नदी बिल्कुल उदास थी, यानी उस पर स्थिर वो लहरें नहीं, अरे एकदम शांत पानी था। सोई थी अपने पानी में।
उसके दर्पण पर बादल का वस्त्र पड़ा था, ऊपर बादल की परछाई थी, ऐसा लग रहा था जैसे वो वस्त्र ओढ़कर, मतलब बादल सफेद होते हैं, ध्यान से समझना, बादल सफेद होते हैं और उसने सफेद ओढ़ रखा था। मैंने उसको नहीं जगाया, मैंने उसको नहीं जगाया, दबे पांव घर वापस आया। मतलब सोचिए पूरी कविता में कितनी गहराई होगी। जब ऐसी पंक्तियां सामने आती है तो मन अपने आप कर, आप, आप नोटिस करते हैं, जैसे पुष्पा टू पिक्चर आ रही है, पुष्पा टू पिक्चर आ रही है, ट्रेलर रिलीज होता है, ट्रेलर देख के हम क्या डिसाइड करते हैं, ये फिल्म मैं हॉल में देखने जाऊंगा या इसका फर्स्ट शो देखूंगा या इसको मैं आते ही पिक्चर को देखूंगा। ये ट्रेलर है, लेकिन पता नहीं हमारे अंदर साहित्य है ही नहीं। हम इन पंक्तियों को पढ़ के अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ताली बजाई, रवाना। हम कभी सोचते नहीं है कि यार किताब लेकर तुम आप किसी भी यात्रा में कुरकुरे, चिप्स, डेयरी मिल्क, न जाने क्या क्या, पानी की बोतल रेलवे स्टेशन पर बीस रुपए में ले लेंगे, गर्मी बहुत ज़्यादा है, घर से पानी ले जाए, हम अय्यासी जो सुख सुविधाओं में डूबे रहेंगे, लेकिन बीस रुपए की किताब हम कभी नहीं खरीदते। अरे तो क्यों पैसे खराब कर रहा है? देखो सेंटेंस क्या होता है आसपास वालों को सुनना, क्यों पैसे खराब कर रहा है, कौन पढ़ी है किताब ने, घरे घनी किताबें पड़ी है, कौन पढ़ेगा इन किताबों को? शर्म आती है ऐसे सेंटेंस पे। किताबों को खरीदा करो। किताब मेरे पास तो बहुत है, कोई कहे सर आपके पास कितनी है, मेरे पास तो मेरे मित्र जानते हैं मेरे पास कितनी किताबें। मैंने, मैंने कहा ना, मैं अभी तो कुछ दिन पहले अमीर खुसरो की पहेलियां और आंसू, जो जयशंकर प्रसाद के आंसू, और एक शायद कुछ दो तीन किताबें और लाया था मैं, ठीक है। इनका एक निबंध है, समय समय पर के डी अग्रवाल यानी केदारनाथ अग्रवाल ने अपने काव्य में बुंदेलखंड के लोक जीवन को उभारा है, बुंदेलखंड के लोक जीवन को उभारा है। रामविलास शर्मा, इनके बारे में कुछ विशेष नहीं, उन्नीस सौ बारह में जन्म, उन्नाव उत्तर प्रदेश, तार सप्तक के कवि हैं ये। अच्छा अच्छा सॉरी, इनको यहां नहीं पढ़ेंगे, इनको यहां नहीं पढ़ेंगे, चलो पढ़ लेते हैं, हालांकि नहीं इनको यहां नहीं पढ़ेंगे, चलो पढ़ लेते हैं, अब आ गया तो फिर वो गड़बड़ हो जाएगी। हालांकि देखो इसलिए नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ये तार सप्तक के कवि हैं। आप जानते हैं तार सप्तक, तार सप्तक उन्नीस सौ तैंतालीस, जिसमें निम्न कवि थे अनेरामु भापगिरी, अनेरामु भापगिरी, अ से अज्ञ, ने से नेमीचंद, रा से रामविलास शर्मा, मुक्तिबोध, भारतभूषण अग्रवाल, प्रभाकर माछे और गिरिजा, गिरिजा कुमार माथुर। तो ये कवि थे, तो इन्हें हम पढ़ेंगे। हालांकि तार सप्तक में पढ़ना चाहिए, लेकिन चलिए आगे हैं तो पढ़ लेते हैं। हिंदी के प्रहरी कहा जाता है, तार सप्तक के कवि हैं, इनको हिंदी का प्रहरी कहा जाता है। प्रहरी, सॉरी, हिंदी का प्रहरी कवि नहीं बल्कि श्रेष्ठ गद्यकार, मैं गलत बता बोल गया, इनको हिंदी का कवि, क्योंकि ये रामविलास शर्मा कवियों में शामिल नहीं है, ये आलोचक जरूर तकड़े हैं, बहुत गजब आलोचक हैं ये, लेकिन ये गद्यकार हैं, श्रेष्ठ गद्यकारों में नाम आता है इनका, प्रसिद्ध रहे हैं। इसीलिए तो तार सप्तक के कवियों में बाद में पछताए थे अज्ञेय, रामविलास शर्मा और मुक्तिबोध दोनों दोनों के लिए कहीं ना कहीं उन्होंने लिखा था कि ये तार सप्तक में शामिल होने के लायक नहीं था, लेकिन मित्रवत शामिल हो गए। इनकी कुछ रचनाएं हैं, रूप तरंग ऋतु संहार सदियों के सोए जाग उठे, ये इंपॉर्टेंट है, इस अकाल वेला में इंपॉर्टेंट है। बुद्ध वैराग्य, ये भी इंपॉर्टेंट, तीन रचना इंपॉर्टेंट है, सदियों के सोए जाग उठे, इस अकाल वेला में और बुद्ध वैराग्य, ठीक है। और इनकी एक बहुत प्रसिद्ध इन्होंने जीवनी लिखी थी निराला पर। मैं बता दूं निराला इनके सबसे प्रिय कवि थे, इन पर इन्होंने जीवनी लिखी थी निराला की साहित्य साधना। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान रखना, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये वीआईपी चीज है जीवनी। निराला की साहित्य साधना उन्नीस सौ उनहत्तर, तीन खंडों में है निराला की साहित्य साधना। कितने खंडों में? तीन खंडों में। और इसी रचना पर इनको क्या मिला था? उन्नीस सौ सत्तर में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। इन्होंने अपनी एक आत्मकथा लिखी अपनी धरती अपने लोग नाम से। याद रखना, फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करने वालों, नेट की तैयारी करने वालों, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सेकंड ग्रेड में तो लगती नहीं है। तो अपनी धरती अपने लोग आत्मकथा है रामविलास शर्मा के, जबकि निराला की साहित्य साधना जीवनी है। लेकिन खंडों में कितने हैं? तीन खंडों में, याद रखना, तीन, नी रा ला, तीन खंडों में है। घर की बात भी इनकी एक रचना है, ठीक है, आत्मकथा में शामिल होती है। और इनकी एक डायरी है जो पंचरत्न नाम से है और उपन्यास है चार दिन नाम से। तो सारी गद्य रचनाएं हैं ये, ये सारी चीजें रिपीट होगी जब गद्य विधाएं करेंगे ना, तो उपन्यास में मैं आपको चार दिन भी पढ़ाऊंगा, डायरी में पंचरत्न भी पढ़ाऊंगा, आत्मकथा में अपनी धरती अपने लोग घर की बात भी पढ़ाऊंगा, तीन खंडों में निराला की साहित्य साधना जीवनियों में पढ़ाऊंगा। तो इसमें कोई खास बात नहीं है। इनकी कुछ आलोचनाएं हैं, इन्होंने निराला पर आलोचना की, भारतेंदु पर आलोचना की, प्रगति और परंपरा पर आलोचना की, प्रेमचंद और उनका युग, प्रगतिशील साहित्य की समस्याओं पर आलोचना की, भाषा साहित्य संस्कृति, यानी इन्होंने ज्यादातर तो मैंने कहा ना आलोचनात्मक ग्रंथ लिखनों में इनका नाम अग्रणी, मतलब ये अग्रगण्य है, आलोचनात्मक ग्रंथ बहुत ज्यादा लिखे हैं, ठीक है। ये देखो एआरसी यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण, परंपरा का मूल्यांकन, भारत के प्राचीन भाषा परिवार और हिंदी, ये इनके इस रचना पर इनको प्रथम व्यास सम्मान मिला था। देखो प्रथम ज्ञानपीठ किसको मिला था, प्रथम व्यास सम्मान किसको मिला था, इंपॉर्टेंट हो जाती है। प्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको मिला था, तो यहां पे ये कुछ चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती है। हालांकि मैंने रामविलास शर्मा जो है अपनी पुस्तक जो तैयार हो रही है मेरी, उसमें मैंने तार सप्तक के जो क्रम क्रम से जो कवि है ना नोट्स को एडिट कर दिया उसमें, लेकिन यहां पर अपने आपको जो नोट्स मिले उसी क्रम में आपको मैं पढ़ा रहा हूं। रामविलास शर्मा पुरस्कारों की राशि जनता के लिए लौटा देते थे। ध्यान समझना, आपने सुन रखा है कि नहीं? निराला अपने साहित्य जो भी उनको पुरस्कार में राशि मिलती थी तो वो पहले लाकर महादेवी वर्मा को देते थे, क्योंकि महादेवी वर्मा को बहन मानते थे वो।
महादेव वर्मा को देते थे और फिर महादेव वर्मा से ना थोड़ा थोड़ा करके वापस जो लेके गरीबों में बांट देते थे। राम निराला जो थे रामविलास शर्मा के प्रिय कवि थे, है ना, और इसीलिए रामविलास शर्मा भी निराला से प्रेरित होकर अपनी जो पुरस्कार की राशि थी वो जनता के लिए लौटा देते थे। और हिंदी प्रगतिशील आलोचना को सुव्यवस्थित करने और उसे नई दिशा देने में महत्वपूर्ण कार्य अगर किसी व्यक्ति ने किया है तो वो रामविलास शर्मा है, जिन्होंने प्रगतिशील आलोचना और सुव्यवस्थित करने में, जैसे खड़ी बोली को, हिंदी को सुव्यवस्थित किया महावीर प्रसाद द्विवेदी ने, लेकिन जो आलोचना, जो प्रगतिशील आलोचना है उसको सुव्यवस्थित करने में और उसे एक नई दिशा देने में जिसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, उनका नाम क्या है? उनका नाम है रामविलास शर्मा। और इसी के साथ आपकी जो क्लास है वो कंप्लीट होती है। शानदार क्लास थी, अच्छी क्लास थी, छोटी क्लास थी। मुख्य रूप से दो कवि पढ़ने हैं, नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, इन दो को मुख्य रूप से पढ़ना है। रामविलास शर्मा में तीन चार बातें ही आपको याद रखनी है। जीवनी आप याद रख सकते हो, प्रथम व्यास सम्मान किस कृति पर आपको याद, ठीक है ना, आलोचना के रूप में प्रसिद्ध हैं, बस इनके बारे में दो चार बातें याद रखनी है, इसके अलावा कुछ भी याद नहीं रखना। तो कोशिश कीजिए कि रेगुलर क्लासेस लेते रहें और लाइव आया करो। ये प्रीमियर लाइव है, कोई बात नहीं, लेकिन प्रीमियर में देखा करो, इससे क्या होगा, एक पढ़ने की नियमितता बनती है। देखो बच्चे को घर पे रख लेते हैं ना तो वो पढ़ता नहीं है, और वहीं अगर बच्चा स्कूल रेगुलर, स्कूल क्या है, छः घंटे उसको नियमित आदत डालनी है कि भाई छः घंटे तुझे पढ़ना है, तो आपको आदत बनेगी। वरना आप सोचते हो ना कि मैं शाम को देख लूंगा, सुबह देख लूंगा, आपका किसी का फिक्स टाइम नहीं है कि आप रोज शाम को दस बजे देख लेते हो। जो इस टाइम कोई रेगुलर नहीं देख पाता उसके फिर वो सोचता है कभी सुबह देखूं कभी शाम देखूं, ऐसा नहीं होता। जो चीज जिस समय होती है, अगर आपको मान लो जैसे पूजा पाठ है वो शाम को सात बजे दिया, मतलब अगरबत्ती वगैरह करते हो, ईश्वर की आराधना करते हो, तब जितना आनंद आता है। कहते नहीं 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 मैं तो अभी टाइम नहीं है, मैं तो दोपहर में कर लूंगा आज। सोच के देखिए, सोच के देखिए, हर चीज का एक समय निर्धारित होता है, वो चीज उसी समय अच्छी लगती है। तो क्लास का समय निर्धारित है, उसी समय क्लास लेवें तो, तो आनंद आएगा और उसका फल भी मिलेगा। मेरा यही कहना है, बाकी आप अपनी सुविधा की दृष्टि से देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर, शुभ रात्रि।